ताँ आज की वीडियो में हम बत करेंगे कैसे एक local mate inverter की सेटिंग कीजाए या किसे चैसे यसे अच्छे देग से अधिern Nay Indrefter किया जाए तो फिर उसे चेंज करके यही किट लगा जाती इसके परफार्मिंस बहुत अच्छी है और लगाने बहुत ही आसानी से चॉल हो जाती है तो इसके सेटिंग आपको बता देते हैं किसके पेसे कैसे आप सेट करेंगे जिसेगी आप अच्छे देगे से इस किट को चला सके आते हैं और पूरा वीडियो हमारा आएक इसके पेसे पेसेट के वाएं बात करते हैं इसमें देखिए… एक दो.. तीन.. चार… उआ. यह च्छोध सेटे से यह न लगे होते हैं फिर से बताता हम आपको एक दो…. तीन.. इसके वैल्यू है 503 और यह आउटपुट इस पे से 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 होती है इसके वैल्यू है 103 उसके बाद बारी आती है इस पे से की इससे हम आउटपुट सेट करते हैं इसके वैल्यू है 502 और इसके बाद बारी आती हैं दो पे सेट की इसके वैल्यू है 103 इससे हम चारजिंग सेट कर करते हैं आपफो अब सिबसेत करके बताते हैं HOW LIF इमलटेर की आउटविट पर हम छेकरेंगे ताप इसे अउन करते हैं जी देखें इसने आउग्थ बेडिस बता रहा है इसकी आउख्व फोल्ट में इसकी आउट्पूत ऋला सै गाये उर सेका में किक हम掰掰 या 250 या 250 का स्पर लखेंगे यह देखिए आउटफट वालप पी सेट में आपको बताया था यह इसे हम इसके आउटपूट चेट करते हैं यह देखिए हम इसे 240 वोल्ट आउटट का सेट कर देंगे अब बार यह है इसकी फ्रक्वेंशी सेट करने की फ्रक्वेंशी के लिए आपको यह पर सेट बताया था तो इसकी फ्रक्वेंशी हम 50 हर्स सेट करेंगे देखिए अभी देखने कितनी फ्रक्वेंशी बता रहा है अभी देखिए फ्रक्वेंशी की बता रहा है यह 48 हर्स इसस 50S पर सेट करना है तो इसे सेट करते हैं यह देखिये इसे हम 50S पर देखिये सेट कर दिया है यह तो अपना इंवर्टर सेक्षन डे अपना हम सेट कर दिया है अब बात करते हैं चार्जिंग सेक्षन की तो फिर उसे पहले में लाइन से कनेक्ट करते हैं कि देखिए में लाइन से कनेक्ट हो गया है अब इसकी चार्जिंग चेक करते हैं इसने चार्जिंग करना शूरू कर दिया है अब देखते कितने अब चार्जिंग कर रहा है यह देख्यां एम्पे मिल्टर पर हमारे 20 एक ंपर चार्जिंग कर रहा हुआ है तो चार्जिंग की थोड़ी सी कम करेंगे यह समा किसल संद चार्जिंग कम ज़्यादर करका शकते हैं जारी वुद् 연 रूप करते हैं तो इसके लिए हम पहले एक DC वोल्ट मिटल लगेंगे उसके बाद चार्जिंग कट सेट करेंगे लेकिन पेस्ट यही यूज़ होगा इस बात का ध्यान रखें दोस्तों अगर फिर भी कुछ आपको जानकरी और चाहिए तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके पता कर सकते ह वीडियो आपको पसंद आए हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजे शेयर कर दीजे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले थैंक यू